चिली पैराडॉक्स। हम जानते हैं कि इससे जलन होगी, फिर भी हम बार बार वापस खाते हैं। लेकिन क्यों? वेल, ऐसा लगता है कि मिर्च पिछले हजारों सालों से हमारे ब्रेन को मामू बनाती आ रही है, क्योंकि मिर्च में एक मॉलिक्यूल होता है कैप्सेसिन। ये वो कंपाउंड है जो हमें वो बर्निंग सेंसेशन देता है जिसे हम सब जानते हैं और प्यार करते हैं। अब एक इंटरेस्टिंग बात, कैप्सेसिन का खुद का कोई टेस्ट या स्मेल नहीं होता। हाँ, आपने सही सुना, आपके फेवरेट करी की वो माउथ वाटरिंग खुशबू वो कैप्सेसिन की वजह से नहीं है। तो अगर इसका कोई स्मेल या टेस्ट नहीं होता तो ये हमारे मुंह को आग कैसे लगा देता है? वेल, कैप्सेसिन एक प्रैंकस्टर की तरह है। ये हमारे मुंह में स्पेशल रिसेप्टर से बाइंड होता है जिन्हें कहते हैं ट्रिप वन चैनल्स। ये रिसेप्टर्स रियल डेंजर को डिटेक्ट करने के लिए होते हैं, पर जब कैप्सेसिन मुंह में एंटर करता है तो ये इन रिसेप्टर्स को मामू बनाता है और उन्हें लगता है कि हम कुछ डेंजरसली गर्म चीज खा रहे हैं। तो हमारा दिमाग भावुक हो जाता है और इस फॉल्स अलार्म को मानकर ऐसे रिएक्ट करता है जैसे कि हम रियल डेंजर में हैं। हमारी हार्ट रेट बढ़ जाती है, पसीना छूट जाता है और हमें वो अनमिस्टेकेबल बर्निंग सेंसेशन मिलती है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि कोई एक्चुअल डैमेज नहीं हो रहा होता, ये सब बस मिर्च का एक एलाबोरेट ड्रामा है। अब आप सोच रहे होंगे ठीक है, तो मिर्च बेसिकली हमारे दिमाग को मामू बना रही है, फिर हम तीखा खाना एंजॉय क्यों करते हैं? वेल, यहाँ पे चीजें रियली इंटरेस्टिंग हो जाती हैं। जब हमारे दिमाग को लगता है कि हम डेंजर में हैं तो ये सिर्फ अलार्म बेल्स नहीं बजाता, ये कैवलरी भी भेजता है। ये दो बहुत इंपॉर्टेंट केमिकल्स एंडोर्फिन्स और डोपामिन रिलीज करता है। एंडोर्फिन्स हमारे बॉडी के नेचुरल पेन किलर्स हैं, ये स्ट्रेस और दर्द को कम करते हैं। डोपामिन दूसरी तरफ हमारा फील गुड केमिकल है। ये रिस्पॉन्सिबल उन प्लेजर के लिए जो हमें चॉकलेट खाने से या गेम जीतने से मिलता है। तो जब हम स्पाइसी फूड खाते हैं तो हम एसेंशियली एक न्यूरोकेमिकल रोलर कोस्टर पे जा रहे होते हैं। पहले स्पाइस का डेंजर होता है, फिर परसीव्ड पेन से लड़ने के लिए एंडोर्फिन्स का रश आता है और फाइनली डोपामिन की फ्लड जो हमें अमेजिंग फील कराती है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे हमारा दिमाग कह रहा हो, फ्यू बाल बाल बचे, चलो सेलिब्रेट करते हैं। पेन और प्लेजर का ये कॉम्बिनेशन ही है जो स्पाइसी फूड खाना इतना एडिक्टिव बनाता है। ये उस थ्रिल की तरह है जो हमें हॉरर मूवी देखने से मिलती है। हम जानते हैं कि हम सेफ हैं, लेकिन हमारा बॉडी ऐसे रिएक्ट करता है जैसे हम डेंजर में हो, जो हमें एक एक्सिलरेटिंग रश देता है। लेकिन रुको, मिर्ची की कहानी और भी फैसिनेटिंग हो जाती है जब हम इसकी इवोल्यूशनरी हिस्ट्री को देखते हैं। देखिए, मिर्च तीखी नहीं बनी थी सिर्फ हम इंसानों को मजे देने के लिए, असल में ये हम जैसे मैमल्स को दूर रखने की कोशिश कर रही थी। मिर्ची के प्लांट्स चाहते हैं कि उनके सीड्स दूर दूर तक फैल जाएं, लेकिन वो नहीं चाहते कि ये सीड्स क्रश या डिस्ट्रॉय हो जाएं। तो इस जॉब के लिए बर्ड्स एकदम परफेक्ट है। वो मिर्च खा सकते हैं, लंबी दूरियों तक उड़ सकते हैं और वेल सीड्स को कहीं और डिपॉजिट कर सकते हैं, अगर आप समझ रहे हो तो। लेकिन यहाँ पे क्लेवर पार्ट ये है कि बर्ड्स मिर्च की हीट फील नहीं कर सकते। उनके TRPV one receptors differently structured होते हैं, इसलिए वो दिन भर मिर्च खा सकते हैं बिना एक बूंद आंसू के। वही ज्यादातर मैमल्स हमारे जैसे जलन महसूस करते हैं और दूर रहना सीख जाते हैं। यह एक ब्रिलियंट इवोल्यूशनरी स्ट्रेटेजी थी जो स्पेक्टिकुलरली फेल हो गई जब हम इंसान आए और डिसाइड किया कि हमें तो दर्द पसंद है। मिर्ची ने हमारे कल्चर और क्विजीन में एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। इंडिया के फायरी करी से लेकर सचवान क्विजीन के टंग नंबिंग माला तक स्पाइसी फ़ूड दुनिया भर की कलिनरी ट्रेडिशंस का इंटीग्रल पार्ट बन गया है। बट रिमेंबर कि कैप्साइसिन में एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती है। वेल, ये एक्सप्लेन कर सकता है कि स्पाइसी फ़ूड गर्म क्लाइमेट में इतने पॉपुलर क्यों हो गए। रेफ्रिजरेशन से पहले खाने में मिर्च डालने से फ़ूड ज़्यादा देर तक फ्रेश रहता है। तो एक तरह से स्पाइस के लिए हमारा प्यार एक क्लेवर फ़ूड प्रिजर्वेशन टेक्निक के रूप में भी शुरू हुआ हो सकता है। लेकिन आप में से जो लोग एक अच्छी जलन एंजॉय करते हैं, उनके लिए गुड न्यूज़ है। कुछ स्टडी से पता चला है कि रेगुलर स्पाइसी फ़ूड खाने से हेल्थ बेनिफिट्स हो सकते हैं, जैसे मेटाबॉलिज्म बूस्ट करना और इन्फ्लेमेशन कम करना। बस याद रखिए, मॉडरेशन ज़रूरी है। हॉट सॉस को लच्छी की तरह पियोगे तो मज़ा बगड़ी ऐसे भैला।